मैं हूं आपके साथ आपका एस्ट्रो फ्रेंड Santosh Santoshi. तो भैया बहुत बहुत स्वागत है। आज 27 तारीख हो गया है, आज अंतिम दिवस है। दूसरे दिन के होलाष्टक महातंत्र अनुष्ठान में भाग लेने वालों के निमित्त आज और आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। इसके बाद कल सूर्योदय की पहली किरण के साथ दूसरे ग्रुप का होलाष्टक महातंत्र अनुष्ठान आरंभ हो जाएगा। आइए शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा का। सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। फाल्गुन माह शुक्ल पक्ष अष्टमी तिथि है आज। चंद्रमा वृषभ राशि में रहेगा, नक्षत्र रहेगा रोहिणी और योग रहेगा वैधृति। तदनुसार दिनांक 27 फरवरी दिन सोमवार। सोमवार को राहु काल का समय होता है सुबह साढ़े सात से नौ और गुलिक काल दोपहर डेढ़ से तीन। राहु काल नए और शुभ काम मना करता है, लेकिन गुलिक काल ओके करता है कि कर लो, आपका काम बन सकता है। तो मेष से लेकर मीन तक अब आइए जानते हैं आज के पूरे दिन का हाल, अर्थात आज की दिव्य भविष्यवाणी। मेष राशि, पढ़ाई के लिए आज संघर्ष बढ़ जाएगा। पढ़ाई में आज उतार चढ़ाव बढ़ा हुआ है। परिवार में कुछ उठापटक होगा जिसकी वजह से मन कम लगेगा, लेकिन व्यापार आपका बहुत अच्छा है। बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। व्यापार को लेकर के आज जितना आगे बढ़ सकते हैं बढ़ सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर में स्थितियां आपके अनुसार हैं। सरकारी क्षेत्र में कुछ तनाव था जिसको आज मुक्ति का रास्ता मिलेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी का भी साथ बना हुआ है। लव लाइफ में उतार चढ़ाव बढ़ रहा है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन कमर दर्द की शिकायत दिखाता है। प्रयोग के तौर पर आज भगवान विष्णु का ध्यान करके ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः सात बार जाप कर लीजिएगा। मैंने तीन बार बोला है। शुभ रंग आज आपके लिए रहेगा आसमानी, भाग्य प्रतिशत पचपन। वृषभ राशि, दिनांक 27 फरवरी। पढ़ाई में कुछ बड़ा करने जा रहे हैं। शिक्षा की स्थिति को संवारा जा सकता है। व्यापार आज कुछ अच्छा होगा, बिजनेस में रिस्क ले सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर में तनाव से मुक्ति मिलेगी। सरकारी क्षेत्र में उतार चढ़ाव बढ़ रहा है। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा रहेगा, पत्नी का खूब साथ मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ के लिए आज बहुत अच्छा दिन नहीं है। विवाह की चर्चा टाल दीजिएगा। शुभ रंग अब बताएंगे हम, लेकिन स्वास्थ्य के मामले में जुकाम खांसी की शिकायत बढ़ सकती है। आज प्रयोग के तौर पर किसी जरूरतमंद को दवा का दान करना शुभ होगा। शुभ रंग सफेद, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। मिथुन राशि, पढ़ाई में मन कम लगेगा। आज किसी मित्र के साथ विवाद की स्थिति है। व्यापार अनुकूल रहेगा, बिजनेस में कोई उतार चढ़ाव नहीं है। प्राइवेट सेक्टर बहुत बेहतर रहेगा। प्राइवेट सेक्टर में कुछ अच्छा करने की चाहत पूरी करेंगे। सरकारी क्षेत्र को लेकर के सजग रहिएगा। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल रहेगा, पत्नी का खूब साथ मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ की स्थिति को संवारने का प्रयास करें। स्वास्थ्य के मामले में आज किडनी और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि मिथुन है?
ओम गंगणपतये नमः। भगवान गणेश का ध्यान करें। एक और गणेश जी का मंत्र है, गजाननं भूतगणादिसेवितं कपित्थजम्बूफलचारुभक्षणम् उमासुतं शोकविनाशकारकं नमामि विघ्नेश्वर पादपंकजम्। ओम गंगणपतये नमः। भगवान गणेश का ध्यान करें। मिथुन राशि वाले आज गणपति को दूर्वा अर्पित करें, गणपति को दीपक चलाएं, गणपति को मोदक अर्पित करें, गणपति को प्रसन्न करें और दिन को बेहतर करें। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत 60। मिथुन के बाद कर्क राशि। पढ़ाई में पूर्णता आएगी। शिक्षा को लेकर के आज कुछ बड़े फैसले हो सकते हैं। व्यापार आपका अच्छा चलेगा, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। प्राइवेट सेक्टर में कुछ बड़ा होगा, आज अपने आप स्वतः अच्छा करेंगे। सरकारी क्षेत्र में सुधार लाने का प्रयास सफल हो रहा है। आज प्रमोशन के लिए पैरवी कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा है। पत्नी के प्रति आपके विचार बिल्कुल निर्मल रहेंगे। लव लाइफ में उतार चढ़ाव बढ़ सकता है, सोच समझकर फैसला करिएगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज आंखों की तकलीफ और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि कर्क है? आज का दिन कंठ पर थोड़ा सा शहद लगाना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए ग्रे, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। सिंह राशि, आज बहुत कुछ अच्छा होने जा रहा है। पढ़ाई में सुधार हो रहा है, मन प्रसन्न रहेगा, टीचर्स प्रसन्न रहेंगे, नई जगह एडमिशन आदि भी करा सकते हैं। व्यापार अच्छा चल रहा है, बिजनेस में अवसर अच्छे हैं। आज का दिन रिस्क लिया जा सकता है, पार्टनरशिप टिक जाएगा। प्राइवेट सेक्टर में तनाव बढ़ेगा, प्राइवेट सेक्टर की स्थिति में कुछ उतार चढ़ाव बढ़ रहा है। सरकारी क्षेत्र में प्रमोशन की खुशखबरी मिलेगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी का खूब साथ मिलेगा, सपोर्ट भी रहेगा। लव लाइफ की स्थिति को संवारने का प्रयास करें। लव लाइफ में कुछ बड़ा कर सकते हैं। स्वास्थ्य, बैक की प्रॉब्लम, आंख और किडनी की समस्या हो सकती है। प्रयोग के तौर पर आज का दिन बेहतर करने के लिए किसी ज़रूरतमंद को अपने हाथों से हरी सब्जी आदि का दान करना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज केसरिया, भाग्य प्रतिशत तिरसठ। बात कर लेते हैं सिंह राशि की। मानसिक तनाव से मुक्ति मिलेगी। दिनांक 27 फरवरी। सिंह राशि, पढ़ाई अच्छी है, शिक्षा में सुधार होगा। व्यापार के लिए कुछ बड़ा फैसला और बड़े रिस्क ले सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति में संवारने के लिए आज नई नौकरी का प्रयास करिएगा। वाहन का सुख मिलेगा। सरकारी क्षेत्र में सुधार होगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी का साथ मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ में मामला हाथ से बाहर जाएगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो पेट और आंखों की समस्या बढ़ रही है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि सिंह है? भगवान विष्णु का ध्यान करके हल्दी का तिलक कंठ पर लगाना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत तिरपन।
चर्चा कन्या राशि की, दिनांक 27 फरवरी। पढ़ाई में आज कुछ बड़ा होगा। शिक्षा बहुत अच्छी है। विदेश जाके शिक्षा ग्रहण करने के लिए दिन अच्छा है। व्यापार में कुछ उतार चढ़ाव हो सकता है। बिजनेस में मामला हाथ से बाहर जा सकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छा करवा रहा है। सरकारी क्षेत्र में सुधार लाने का प्रयास करें। गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर के आज सजग रहिएगा। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल रहेगा। पत्नी का खूब साथ मिलेगा, सपोर्ट भी रहेगा, लेकिन लव लाइफ में मामला हाथ से बाहर जा सकता है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या रहेगी। क्या प्रयोग करना चाहिए? अपने कंठ पर थोड़ा सा हल्दी का तिलक लगाना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज काला, भाग्य प्रतिशत 60। तुला राशि, दिन अनुकूल है। पढ़ाई में पूर्णता आएगी, शिक्षा में सुधार होगा। व्यापार आपके लिए अच्छा चल रहा है। बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं, हर उतार चढ़ाव से बाहर आएंगे। प्राइवेट सेक्टर को देखा जाए तो आज मेहनत का परिणाम आपको पूरा मिलेगा। मित्र मददगार साबित होंगे। प्राइवेट सेक्टर वालों को आज कुछ बेहतर करने के लिए तेजी लानी पड़ेगी। सरकारी क्षेत्र में मामला हाथ से बाहर जा सकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी का भी साथ मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा, लेकिन लव लाइफ में बहुत कुछ अच्छा नहीं होगा। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए? आज कंठ पर अपने शहद लगाइएगा, ओम शुम शुक्राय नमः कहते हुए। शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत तिरसठ। वृश्चिक राशि, दिन बहुत अनुकूल है। पढ़ाई में आज बड़ा कुछ फैसला होगा, किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। व्यापार अच्छा चल रहा है, अवसर अच्छे मिलेंगे। प्राइवेट सेक्टर में उतार चढ़ाव बढ़ सकता है। सरकारी क्षेत्र को सुधारने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन आज मनोनुकूल रहेगा, मन के अनुसार चलेगा। लव लाइफ में मामला हाथ से बाहर जा सकता है। स्वास्थ्य के मामले में वृश्चिक वालों को आज डाइजेशन की दिक्कत और किडनी शुगर की समस्या हो सकती है। प्रयोग के तौर पर आज किसी ज़रूरतमंद को अपने हाथों से कुछ खाने की वस्तु देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी, भाग्य प्रतिशत 60। धनुराशि, रुके कार्य गतिमान होंगे। शिक्षा में सुधार हो रहा है, पढ़ाई में किसी तरह की समस्या नहीं आ रही है। व्यापार अनुकूल चलेगा, बिजनेस में कुछ बड़ा करेंगे आप। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति को संवारने का प्रयास करें। सरकारी क्षेत्र में कुछ बड़ा अपने आप हो रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर प्रमोशन की खुशखबरी देगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी का साथ रहेगा, सपोर्ट भी मिलेगा। लव लाइफ में मामला हाथ से बाहर जा सकता है। स्वास्थ्य के मामले में आंख और बैक की प्रॉब्लम रहेगी। प्रयोग क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि क्या है? धनु। धनु राशि वालों को आज उपाय के तौर पर किसी जरूरतमंद को हरी सब्जी का दान करना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज लाल, भाग्य प्रतिशत 60। मकर राशि, मानसिक तनाव से मुक्ति मिलेगी। पढ़ाई अच्छी कर रहे हैं, शिक्षा में आज कुछ अच्छा अपने आप हो रहा है। व्यापार में मामला आपके हाथों में है, बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं है। प्राइवेट सेक्टर अच्छा फल दे रहा है। सरकारी क्षेत्र में उतार चढ़ाव से बाहर निकलेंगे। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है। लव लाइफ मामला अच्छी तरह से आगे बढ़ रहा है। मकर राशि वालों को प्रयोग के तौर पर आज पहले स्वास्थ्य बता दें तो हेल्थ में माइग्रेन की समस्या हो सकती है। प्रयोग के तौर पर आज अपने हाथों से दवा का दान करना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज ग्रे, भाग्य प्रतिशत 60। कुंभ राशि, गुस्से पर काबू रखिएगा, आज पढ़ाई नहीं हो पाएगी, शिक्षा में उतार चढ़ाव रहेगा। व्यापार बहुत अनुकूल है, बिजनेस में मुश्किलों का हल निकलेगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अच्छा फल देगा। सरकारी क्षेत्र में आज का दिन प्रमोशन की खुशखबरी दे रहा है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी का साथ रहेगा, दूसरे को सपोर्ट भी करेंगे। लव लाइफ में मामला हाथ से बाहर जा रहा है। विवाह की चर्चा टाल दीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज किडनी की समस्या हो सकती है और मौसमी जुकाम बुखार, मौसम चेंज, तो इससे भी परेशान होंगे। कुंभ राशि वालों को आज प्रयोग के तौर पर ओम विष्णवे नमः का 11 बार जाप करिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत 55। अंतिम राशि मीन, शिक्षा में आज कुछ बड़ा फैसला है। पढ़ाई अच्छी चल रही है, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं। व्यापार भी अनुकूल रहेगा, बिजनेस में कुछ अच्छा करेंगे आप। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति सुधारने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी का खूब साथ मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ के उतार चढ़ाव आज झेल जाएंगे आप। प्रयोग क्या करना चाहिए, पहले स्वास्थ्य बता दें तो स्वास्थ्य में कमर दर्द की शिकायत ज़्यादा रहेगी। प्रयोग के तौर पर आज मीन राशि वालों को किसी ज़रूरतमंद को कॉपी किताब देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी, भाग्य प्रतिशत 62। आइए बात कर लेते हैं तुला राशि की। तुला वालों के लिए आज दिनांक 27 फरवरी पढ़ाई में उतार चढ़ाव हो सकता है, सोच समझ कर निर्णय लीजिएगा। व्यापार अच्छा चल रहा है, बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ बड़े फैसले देगा आज, आप उसको एक्सेप्ट कर सकते हैं। सरकारी क्षेत्र में सुधार अपने आप होगा। दाम्पत्य जीवन बेहतर है, पत्नी का खूब साथ मिलेगा और लव लाइफ में तुला राशि वालों को आज विवाह की चर्चा करने की खुशखबरी मिलेगी। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो दांतों की समस्या, आंख की समस्या हो सकती है। तुला राशि वालों को 27 फरवरी के दिन उपाय क्या करना चाहिए? आज किसी छोटी सी बच्ची को, कुंवारी कन्या को कुछ मिष्ठान दे दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत पैंसठ, सिक्सटी फाइव। तो ये तो रहा राशियों का हाल। अब आइए आगे बढ़ते हैं, जानते हैं दिनांक 27 फरवरी की सक्सेस की।
दाहिने उल्टी हथेली के इंडेक्स फिंगर में थोड़ा सा सरसों का तेल लगाकर ओम अंग अंगारकाय नमः का ग्यारह बार जाप करिए। हो तो गया, अब क्या कर रहे हैं, एक बार मामला टंच, दिन बेहतर बीतेगा आपका। चर्चा कर लेते हैं अब आज के भाग्याक्षर की। मेष ख अक्षर वृषभ, ग मिथुन, च अक्षर कर्क, क सिंह, भ अक्षर कन्या, थ तुला, ज अक्षर वृश्चिक, म धनु, न अक्षर मकर, या कुंभ, ग अक्षर मीन, स। बात करेंगे आगे बढ़कर अब आयुष्मान भव की। दिनांक 27 फरवरी को जन्म पाए लोगों के लिए हमारी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। अगर आप 27 फरवरी को जन्म पाए हैं तो आपके लिए क्या प्रयोग करना होगा, बहुत छोटा सा उपाय हम बताते हैं आपको। तीन बरगद के पौधे पब्लिक प्लेस पे लगा के किन्हीं पांच लोगों को भोजन करा दीजिए। और अगर आप दिनांक 27 फरवरी को मैरिज वर्ष एनिवर्सरी सेलिब्रेट करते हैं तो आपके लिए दो कन्याओं की शादी में मदद करके शिवालय में बैठकर सुंदरकांड का पाठ पति पत्नी मिलकर कर लें, काम पूरा। तो भैया 27 फरवरी के इस खास अंक में बस इतना ही, हमें अनुमति दीजिएगा। और गाजियाबाद आज भी आप हमसे मुलाकात कर सकते हैं। साथ ही साथ होलाष्टक महातंत्र अनुष्ठान में भाग लेने के दूसरे ग्रुप का आज अंतिम दिवस है। कल दूसरा ग्रुप आरंभ होगा अट्ठाईस एक, दो दिन दूसरे ग्रुप का रजिस्ट्रेशन अभी चल रहा है, आज और चलेगा। तो अगर आप दूसरे ग्रुप में भाग लेना चाहते हैं तो तुरंत मौका हाथ से ना जाने दें। धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।
अभी सब्सक्राइब करें साधना एस्ट्रो, आपके सुख दुख का साथी।